ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि G नाम के जातक एवं Y नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का आपसी जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। दोस्तों, इस नाम के दोनों जातक यदि दाम्पत्य जीवन में आते हैं तो इन दोनों के दाम्पत्य जीवन में अनुकूलता का स्तर सामान्य होता है, क्योंकि इन दोनों का स्वभाव एक दूसरे से भिन्न होता है। इस नाम के दोनों जातक अपने अपने जीवन को अपने अपने दृष्टिकोण के हिसाब से जीने का प्रयास करते हैं एवं इस कारण से इन दोनों के बीच में अनुकूलता की कमी हमेशा होती है। मित्रों, G नाम के जातक बहुत ज़्यादा क्रोधी स्वभाव के होते हैं। इस नाम के लोगों को छोटी मोटी बातों पर बहुत ज़्यादा क्रोध, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है एवं ऐसे हालात में इन दोनों के बीच में आपसी संबंध बहुत ज़्यादा खराब होता है। एवं इसके अलावा इस नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में बदलाव करना, परिवर्तन करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन यदि Y नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक प्रभुत्व जमाने वाले होते हैं एवं इस नाम के जातक भावनात्मक रूप से अतृप्त होते हैं एवं इस कारण से Y नाम के जातक G नाम के लोगों की मांगों को पूरा करने में सक्षम नहीं होते हैं। मित्रों, G नाम के जातक स्वभाव से बहुत ज़्यादा चंचल एवं स्वतंत्र होते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के लोग हमेशा अपने जीवन में आज़ाद होना, स्वतंत्र होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं।
एवं इसके अलावा इस नाम के जातक बाहरी गतिविधि में बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, लेकिन यदि Y नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक घरेलू गतिविधि में बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं एवं इस कारण से इन दोनों के बीच में टकराव बहुत ज़्यादा होता है। मित्रों, G नाम के जातक एवं Y नाम के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का आपसी जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। धन्यवाद।